नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है StudyTime4U में। इस वीडियो में मैं Self Study के ऊपर बात करूंगा कि अभी जो परिस्थिति चल रही है कि बहुत सारे बच्चे पढ़ना तो चाहते हैं पर वो ऑफलाइन किसी टीचर से पढ़, पढ़ नहीं पा रहे हैं, है ना, मतलब फीस नहीं दे सकते हैं, ठीक है, तो वो Self Study कैसे करें। तो अलग-अलग वीडियो में बनाऊंगा, एक-एक वीडियो में एक-एक बात Self Study के बारे में बात करूंगा। अभी मैं Self Study का मेन, अ, मकसद क्या होता है इसके बारे में बात करूंगा। Self Study मतलब खुद से कैसे पढ़ें, या मैं इसको और गहराई से अगर बत-, बताऊं तो Self Study का मतलब होता है खुद, खुद की पढ़ाई, है ना, मतलब खुद के ऊपर पढ़ो, खुद के बारे में पढ़ो कि खुद आप क्या हो, पहले ये आप पता करो, फिर उसके बाद आप पढ़ाई करना शुरू करो। अब इसका मतलब क्या होता है, देखो बहुत सारे बच्चे होते हैं जिनको पढ़ाई करना बहुत अच्छा लगता है, है ना, पर वो ज़्यादा अच्छे मार्क्स नहीं लाते हैं, ज़्यादा देर तक पढ़ते नहीं हैं। रीज़न हो सकते हैं, फैमिली रीज़न हो सकते हैं, घर वाले काम कराते हों, या फिर आप के पास प्रॉपर जगह नहीं है बैठ के पढ़ने की, ठीक है। तो सबसे पहला नियम क्या करना है आपको, पहला नियम ये है कि आप अगर Self Study अभी स्टार्ट कर ही रहे हैं, ठीक है, या कर चुके हैं, दोनों ही, अ, ब-, तरीके से अगर हम देखें तो सबसे पहले आपको एक सेपरेट कॉपी बना लेनी चाहिए, ठीक है, एक कॉपी होनी चाहिए। हाँ, आप कितनी भी चाहे उसको मोटी या पतली रख सकते हैं। इसमें करना क्या है इसके बारे पे ध्यान देते हैं। इसमें आपको खुद के, अ, भीतर ध्यान रख कर ये चीज़ें लिखनी है कि आपने पर डे क्या काम किया है, ठीक है। और ये आप कब लिखेंगे, सोने से पहले, कि आपने मॉर्निंग से पूरे दिन की दिनचर्या क्या थी, आपने कितनी देर पढ़ाई की, कितनी देर कौन सा काम किया, ठीक है, आप, आपकी पढ़ाई में आप कितने आगे बढ़े हैं। तो ये जब चीज़ें आप एक पेज पे लिख देंगे तो नेक्स्ट पेज में आप थोड़ा बहुत टाइम टेबल अपना सही करिए, थोड़ा बहुत, ज़्यादा नहीं मैं बोल रहा हूँ। एक एक दिन में आप अगर मान लो आधे घंटे भी पढ़ाई, अ, पे ध्यान देते हैं कि मैं आ-, आधे घंटे कोई नई तरीके से पढ़ाई करूँगा, कोई नई चीज़ के बारे में जानूँगा, तो आ-, आप ऑटोमेटिक खुद को मतलब बना रहे हो किसी चीज़ को पाने के लिए, ठीक है। जैसे कि मान लो आपने, आप ट्वेल्थ में हो, आप, आपका यूपीएससी टारगेट है, यूपीएससी आपको क्लियर करनी है, तो बेसिक ये मोटो रहता है यूपीएससी क्लियर करने का कि आपको बेसिक सारी किताबें को नॉलेज होना चाहिए जो कि सीबीएसई की हो, ठीक है। तो गवर्नमेंट बुक्स जो भी हैं आप उस पर ध्यान दीजिए, अपने ट्वेल्थ क्लास के पहले उनको ख़त्म करिए, ठीक है। तो Self Study आप एनालाइज करिए कि आप जिस हिसाब से अभी आपकी स्पीड है, क्या आप एक साल में वो किताबें ख़त्म कर पाएंगे, और अगर नहीं कर पाएंगे तो आप कहाँ से समय दे सकते हैं। तो पहला पार्ट है ये Self Study का। इसमें मैंने आपको बताया कि एक कॉपी बनानी है सेपरेट और उसमें अपने बारे में, अपनी दिनचर्या के बारे में लिखना जब पूरा दिन खत्म हो जाए तो अगले दिन को आपको इम्प्रूव करना है, ठीक है। Thank you so much.